प्यारे बच्चों, चलिए अब हम उदाहरण चार हल करते हैं। उदाहरण चार में हमें एक रचना करनी है, एक ऐसे रेखाखंड की रचना जो दिए गए रेखाखंड के माप का तीन बटे दो हो। यानी यदि हमें कोई एक रेखाखंड दिया हो तो हमें जो नया रेखाखंड बनाना होगा वो पहले वाले रेखाखंड का डेढ़ गुना होगा, यानी तीन बटे दो होगा। तो सबसे पहले हम एक रेखाखंड बना लें जिसके आधार पर हम उसका डेढ़ गुना बनाना चाहते हैं। तो यहाँ पर पेपर के बीच में लगभग हम एक अनुमानित लंबाई का एक रेखाखंड बनाते हैं। ये मान लीजिए हमने रेखाखंड बनाया और इसे क्रमशः नाम दे दिया। इस सिरे को हमने नाम दिया ए और इस सिरे को नाम दिया बी। अब हमें एक ऐसे रेखाखंड की रचना करनी है जो इसका तीन बटे दो हो, यानी इससे डेढ़ गुना ज़्यादा बड़ा हो। तो हम क्या करेंगे, इस रेखाखंड को हम थोड़ा आगे बढ़ाएँगे। तो चलिए थोड़ा आगे बढ़ाते हैं इसको हम। ये हमने स्केल को पहले वाली जगह पर रखा और एक कटी हुई लाइन को हमने आगे बढ़ा दिया। तो इस लाइन पर हमें वो बिंदु मिलेगा जो ए के साथ वो दूरी प्रदर्शित करेगा जो ए बी की डेढ़ गुनी है। तो चलिए इसे हमने बढ़ा दिया और मान लीजिए इसको हम एक्स नाम दे रहे हैं। अब ये जो ए बी है, यहाँ हमने ए बी बिंदु रखा, यहाँ ए बिंदु रखा। अब जो नया बिंदु मिलेगा वो हमको यहाँ कहीं मिलेगा सी, और ए सी जो होगा वो ए बी ए बी का तीन बटे दो होगा या डेढ़ गुना होगा, मतलब यहाँ कहीं हमको बिंदु मिलने वाला है। तो इसके लिए हम एक अनुमानित कोण यहाँ पर बनाते हैं और इस कोण के आधार पर एक नया रेखाखंड खींचते हैं। मान लीजिए ये रेखाखंड ए वाई है, इसको हमने वाई नाम दिया, तो एक रेखाखंड ए वाई बना जो कोई से भी कोण पर बना हुआ है। अब आपको मालूम है कि जो हम रचनाएँ करते हैं तो यहाँ पर यदि हमको इसका डेढ़ गुना लेना है तो हम यहाँ पर तीन बराबर हिस्से ऐसे लेंगे जो यहाँ पर एक दूसरे के बराबर होंगे, और यदि हम दूसरे वाले हिस्से से बी को मिला दें तो जो तीसरा वाला हिस्सा है वो यहाँ कहीं पर आके मिलेगा जो ए बी के डेढ़ गुना लंबाई को यहाँ पर प्रदर्शित करेगा। तो चलिए हम प्रकार का इस्तेमाल करेंगे और प्रकार की मदद से तीन बराबर दूरी पर चाप हम काटेंगे। तो ये प्रकार की नोक को हमने यहाँ रखा और एक चाप मान लीजिए हमने यहाँ काटा ऐसे ही एक बराबर चाप हमने यहाँ पर काटा और एक चाप हम और काटेंगे यहाँ पर रखकर इस तरह से। अब चूँकि देखिए ये तीनों खंड आपस में बराबर हैं और इसको हम एक इकाई मानते हैं, तो ये जो पूरा का पूरा होगा वो इसका डेढ़ गुना होगा, क्योंकि एक हिस्सा उसके बराबर का हिस्सा और ये बराबर हिस्सा, तीन बराबर हिस्से हैं। यदि हम दो बराबर हिस्सों को एक साथ लें तो वो इस तीन बराबर हिस्सों का दो तिहाई होगा, या इसका उल्टा कहें कि ये तीन बराबर हिस्से इन दो बराबर हिस्सों के तीन बटे दो होंगे, यानी तीन बटे दो गुना होगा, डेढ़ गुना होगा, ऐसा हम कह सकते हैं। यदि हम इस बिंदु को यहाँ से मिला दें तो यहाँ पर जो समानांतर रेखा खींची जाएगी इस बिंदु से, वो निश्चित रूप से इस पूरे, इस रेखाखंड को वो ऐसे रेखाखंड पर हमें ऐसा बिंदु देगी जो ए बी का डेढ़ गुना होगा। तो चलिए इस तरह से काम करते हैं हम और इन बिंदुओं को पहले हम नाम देते हैं। मान लीजिए इसको हमने नाम दिया ए वन ताकि पढ़ने में हमें सुविधा हो। इस बिंदु को नाम दिया हमने ए टू और इस बिंदु को नाम दिया हमने ए थ्री। अब बिंदु ए टू को हम बी से मिलाते हैं। ये ए टू को हमने बी से मिला दिया। अब हम ए थ्री से ए टू बी के समानांतर एक रेखा यहाँ पर खींचेंगे और समानांतर रेखा खींचने का तरीका आपको मालूम है कि यहाँ जो कोण बन रहा है वैसा ही कोण यहाँ यदि हम बना लें तो ये जो नई रेखा हमको प्राप्त होगी वो ए टू बी के समानांतर होगी और ए टू बी के समानांतर जो रेखा आएगी वो यहाँ पर वही अनुपात पैदा करेगी जो यहाँ पर इसके साथ है, माने ए ए टू का जो अनुपात ए ए थ्री के साथ है वही अनुपात ए बी का इस बिंदु सी यदि यहाँ पर कोई मिलता है तो ए सी का जो अनुपात ए बी के साथ होगा वैसा ही अनुपात हमें ए ए थ्री का ए ए टू के साथ मिलेगा। तो चलिए हम इसके समानांतर रेखा खींचने की कोशिश करते हैं और आपको मालूम है कि समानांतर रेखा खींचने के लिए हम बराबर संगति कोण की रचना करते हैं, तो हम चाहें तो संगति कोण यहाँ भी बना सकते हैं या इस तरह बना सकते हैं। चलिए हम इस तरह बना के देखते हैं। तो हम एक चाप लें और इस चाप के बराबर यहाँ पर इस पूरे को काटें। ये देखिए हमने काटा और बिल्कुल इसी चाप से हम यहाँ पर भी एक लंबा सा चाप काटते हैं।
और इस चाप का जो फैलाव है उतना ही हम यहाँ पर लेंगे। तो इससे हमको इस कोण के बराबर एक कोण वहाँ पर मिलेगा। ये देखिए, ये हमने एक नोक को यहाँ रखा, दूसरे नोक को चाप के दूसरे सिरे पर रखा जो ए टू बी को काट रहा है। अब बिल्कुल इसी नाप का चाप हम यहाँ पर काटेंगे तो हमको एक बिंदु यहाँ पर मिलता है। इस बिंदु को हम ए थ्री से मिला दें, बहुत सावधानी से हम मिलाते हैं इसे। ये हमने मिलाया, ये जो रेखा है वो यहाँ पर इस ए एक्स को मान लीजिए बिंदु सी पर काटती है। तो चूँकि जितना कोण यहाँ पर बना हुआ है उतना ही कोण यहाँ पर हमने बनाया, बराबर कोण की रचना की, तो इसलिए चूँकि ये संगति कोण बराबर हैं और इस कारण हम कह सकते हैं कि A two B A three C के समानांतर है। अब A three C A two B की यदि समानांतर है तो थेल्स प्रमेय के आधार पर आप कह सकते हैं कि इस पूरे त्रिभुज में ए सी ए थ्री, इस पूरे बड़े त्रिभुज में ए टू बी एक ऐसी रेखा है जो भुजा ए सी और भुजा ए ए थ्री को दो बिंदुओं पर काटती है, क्रमशः बी और ए टू पर, और बराबर अनुपात में बांटती है। यानी जो अनुपात ए ए टू और ए ए थ्री का होगा वही अनुपात ए बी और ए सी का होगा। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि बिंदु सी एक ऐसी जगह पर है कि ए सी की लंबाई ए बी की लंबाई की डेढ़ गुनी है। चलिए इस बात को हम लिख लें यहाँ पर, हम यहाँ लिख लेते हैं इस चीज़ को। थेल्स प्रमेय के आधार पर हम लिखेंगे कि त्रिभुज ए सी ए थ्री में, ए सी ए थ्री में चूंकि A to B, A to B समानांतर है ए थ्री सी के, इसलिए ए ए टू और ए ए थ्री का जो अनुपात होगा यानी ए ए टू बटे ए ए थ्री ये बराबर होगा ए बी बटे ए सी के। इसको अब यदि उल्टा कर ले तो आपको ये हो जाएगा कि ए ए थ्री बड़ी वाली भुजा को हम पहले ले लें, ए ए थ्री बटे ए ए टू बराबर ये भी उल्टा हो जाएगा, ये हो जाएगा ए सी बटे ए बी। अब चूंकि ए ए थ्री बटे ए ए टू, ए ए थ्री बटे ए ए टू, अब देखिए यहाँ पर हमने तीन बराबर हिस्से किए थे और ए ए थ्री में तीन हिस्से शामिल हैं और ए ए टू में दो हिस्से शामिल हैं, तो ए ए थ्री बटे ए ए टू ये जो पूरा का पूरा है वो तीन बटे दो के बराबर है। इसलिए आप कह सकते हैं कि ए सी बटे ए बी बराबर भी तीन बटे दो होगा। यानी सी एक ऐसा बिंदु है जो इस लंबाई को इसकी लंबाई ए बी की लंबाई की डेढ़ गुने के रूप में प्रदर्शित कर रहा है। तो आप कह सकते हैं कि बिंदु सी एक ऐसा बिंदु है जो इस पूरे ए बी के अनुपात में डेढ़ गुनी दूरी पर है और आप कह सकते हैं कि इन दो भुजाओं का जो अनुपात है, इन दो रेखाखंडों का जो अनुपात है, वो तीन और दो के अनुपात में है। तो इस तरह से हमने एक ऐसे रेखाखंड की रचना कर ली ए सी की, जो ए बी का डेढ़ गुना है। तो ये रचना हुई उदाहरण चार के अंतर्गत।